ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचार्य बताते हैं आपकी राशियों का हाल। मित्रों, सादर जय श्री कृष्ण। हमारे YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Aacharya Dharmendra Shastri. आज हम आपको बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल। यह राशिफल 1 अगस्त 2020 शनिवार का दिन है। श्रावण माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है, यानी श्रावण माह की शनि प्रदोष का महापर्व रहेगा। यह श्रावण माह की अंतिम प्रदोष रहेगी और शनि प्रदोष के दिन भगवान शिव जी का तथा शनिदेव का विशेष पूजन अर्चन भी किया जाता है तथा संतान प्राप्ति के लिए शनि प्रदोष का व्रत किया जाता है। शनि प्रदोष की अधिक जानकारी यदि आप चाहते हैं तो हमारे चैनल पर हमने आपके लिए अन्य वीडियो प्रस्तुत किए हैं, उनको आप जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। मूल नामक नक्षत्र होगा, धनु राशि में चंद्रमा विद्यमान रहेंगे। दिशाशूल की अगर हम बात करें तो पूर्व दिशा में रहेंगे, इसलिए पूर्व दिशा की यात्रा करना नुकसानदायी साबित होगा। यदि किसी कारणवश पूर्व दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो अदरक खा करके यात्रा शुरू कर सकते हैं। राहु काल जो कि सुबह 9 बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक रहेगा। इस दौरान किसी भी प्रकार का शुभ मांगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए। दैनिक ग्रह गोचर की यदि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूर्यदेव कर्क राशि में, वहीं चंद्रमा की बात करें तो वो धनु राशि में रहेंगे और मंगल ग्रह मीन राशि में, बुध मिथुन राशि में, देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में, शुक्र वृषभ राशि में, शनिदेव मकर राशि में, राहु मिथुन एवं केतु धनु राशि में विराजित रहेंगे। इस दैनिक ग्रह गोचर के अनुसार वृषभ, कर्क, वृश्चिक, मकर और मीन ये पांच राशियां महाभाग्यशाली रहने वाली है। इन पांच राशि वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा। मान सम्मान के साथ साथ इनको यश प्रतिष्ठा की प्राप्ति भी होने वाली है। अब हम आपको मेष से लेकर के मीन सभी 12 राशि वालों का दैनिक राशिफल बताएंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि 12 राशि वालों को क्या खास उपाय करना है तथा इनके भाग्यशाली अंक और इनके लकी रंग क्या रहने वाले हैं। तो हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। आप परिवार के साथ में अच्छे से समय व्यतीत करेंगे तथा मनोरंजन के अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। घूमने फिरने की योजना भी आप बना सकते हैं और अनावश्यक धन खर्च होने की संभावना है और जो आपका रुका हुआ काम है, अटका हुआ काम है, उसमें तेजी आ सकती है। और उपाय के रूप में यदि आप किसी भी मंदिर में जाकर के कोई भी फल का दान करते हैं या साधु संत को दान करते हैं तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि 8 होगा, आपका भाग्यशाली रंग जो कि पीला होगा।
अब हम बात करते हैं वृषभ राशि की। आप नया व्यापार या व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। दिन अच्छा है, नए लोगों से आपकी मुलाकात होगी, चर्चा होगी और दिन खुश तरीके से व्यतीत होगा। साथ ही आपको कोई ऐसी जिम्मेदारी मिल सकती है जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था। किसी भी काम में जल्दबाजी न करें, वरना आपको नुकसान हो सकता है। और जो भी काम आपने पिछले दिनों शुरू किया था उसमें भी आपको फायदा होगा। धन लाभ के अच्छे संकेत आपको प्राप्त होने वाले हैं। स्थायी संपत्ति की योजना भी आप बना सकते हैं। नया घर आप खरीद सकते हैं या घर बदलने पे विचार भी कर सकते हैं। संतान संबंधी सुखद समाचार मिलेगा और कोई ऐसा काम हो जाएगा जिसको सुन करके आप खुश हो जाएंगे। और उपाय के रूप में यदि आप भोजन के बाद एक इलायची खाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि छः होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि लाल होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। रोजगार संबंधी समस्या का समाधान आपको प्राप्त हो जाएगा। काफ़ी प्रयास करने के बाद भी आपको जो है किसी कार्य में सफलता प्राप्त होगी, यानी काम में आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी और परिणाम अल्प मात्रा में प्राप्त होगा। इसलिए आप मेहनत करते रहें, मेहनत से पीछे न हटें तथा किसी भी अनजान व्यक्ति पर ज़्यादा भरोसा न करें, अन्यथा आपके लिए नुकसानदायी साबित हो सकता है। और उपाय के रूप में यदि आप एक लौंग भगवान के मंदिर में चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि नौ होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि सफ़ेद होगा। अब हम बात करते हैं कर्क राशि की। बहुत दिनों से यदि किसी व्यक्ति से आपके वैचारिक मतभेद चल रहे हैं या दूरी चल रही है तो वो लगभग समाप्त हो जाएगी या उसका कोई ना कोई समाधान आपको प्राप्त हो जाएगा और परिवार के साथ अच्छे से समय व्यतीत होगा। धन लाभ के नए संयोग आपके साथ बनने वाले हैं। व्यापार व्यवसाय में लाभ होगा। रुका हुआ पैसा आपको प्राप्त हो जाएगा। पुराना निवेश भी आपको फायदेमंद साबित होगा तथा कार्यक्षेत्र में नई उपलब्धि आपको प्राप्त होगी। राजकीय क्षेत्र में भी आपको नई सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है। और उपाय के रूप में यदि आप गाय को रोटी और गुड़ खिलाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि आठ होगा और, और आपका भाग्यशाली रंग जो कि नीला होगा। अब हम बात करते हैं सिंह राशि की। आज आप कुछ ऐसा काम करेंगे जो आगे चल कर के आपको बहुत फायदा देगा। धन लाभ के उत्तम संयोग आपके साथ बनने वाले हैं, लेकिन आप खर्च पर नियंत्रण रखें, क्योंकि खर्च की अधिकता के कारण आपको तनाव और दबाव का सामना करना पड़ सकता है। किसी व्यक्ति विशेष से या अपने रिश्तेदार से या मित्र से या भाई बंधु से आपको वैचारिक मतभेद का सामना करना पड़ेगा। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय न करें और जो भी करना है शांतिपूर्वक धैर्य से आपको करना चाहिए। शिक्षा के क्षेत्र में आपकी उन्नति हो सकती है और आपने जो कुछ काम किया है उसके भी परिणाम आपको देखने को मिलेंगे।
और आप धन लाभ को प्राप्त करेंगे। इसके साथ साथ आपका रुका हुआ पैसा भी आपको मिलने लगेगा। और उपाय के रूप में यदि आप पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि पीला होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि छह होगा। अब हम बात करते हैं कन्या राशि की। आपको व्यापार व्यवसाय से संबंधित कोई कार्य करना पड़ेगा या फिर नौकरी बदलने का मूड आप बना सकते हैं। नई नौकरी का योग आपका बनने वाला है और आपको यदि नौकरी कर रहे हैं तो पदोन्नति के अवसर भी मिल सकते हैं। उच्च अधिकारी से, बड़े लोगों से, घर के बड़े बुजुर्गों से आपको अच्छी सलाह मिलेगी जो कि आपके जीवन में, आपके कार्यक्षेत्र में, आपके करियर में फायदेमंद साबित होगी। और जो यदि आप प्रतियोगी परीक्षा देने जा रहे हैं या कोई इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको अच्छे संकेत मिल सकते हैं। और आप धैर्य से, पूरी मेहनत से, लगन से यदि काम करेंगे तो आने वाले दिनों में आज जो तैयारी करेंगे उसके अच्छे परिणाम आपको प्राप्त हो सकते हैं। तथा आपको किसी पारिवारिक व्यक्ति की मदद करनी पड़ेगी और उनके साथ आपका समय व्यतीत होगा। और उपाय के रूप में यदि आप कुत्ते को रोटी खिलाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि हरा होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि सात होगा। अब हम बात करते हैं तुला राशि की। यदि आप बहुत दिनों से किसी काम को करने के लिए परेशान चल रहे हैं, कोई काम ऐसा है अटका हुआ है, रुका हुआ है, व्यापार से संबंधित कोई काम है तो उसमें तेजी आएगी और अच्छे संकेत आपको देखने को मिलेंगे। और यदि आप बहुत दिनों से कोई नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो वह तलाश भी आपकी पूरी हो जाएगी। और यदि आप घर परिवार के सिलसिले में यदि स्थायी संपत्ति या वाहन खरीदने का विचार कर रहे हैं और आपकी इच्छाएं पूर्ण नहीं हो पा रही है, या फिर आप अपना स्वयं का घर खरीदने का या फिर घर बनाने का विचार कर रहे हैं तो वह इच्छाएं आपकी पूर्ण हो जाएगी तथा संतान संबंधी खुशखबरी आपको मिल सकती है। लेकिन पारिवारिक कलह आपका बढ़ सकता है, इसको आपको नियंत्रित रखना चाहिए। सभी के साथ सौम्य व्यवहार करने की आवश्यकता होगी। वाद विवाद बिल्कुल न करें और जो भी बोले सोच समझ करके बोले। जल्दबाजी में यदि कोई काम करेंगे या जल्दबाजी में आप किसी के साथ कोई बात करेंगे, व्यवहार करेंगे तो वह आपको नुकसानदायी साबित हो सकती है। और उपाय के रूप में यदि आप भगवान शंकर जी के मंदिर में चावल चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि सफेद होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि एक होगा। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आपको धन लाभ हो सकता है, रुका हुआ पैसा भी आपका मिल सकता है और अचानक अनायास आपके घर में अतिथि या मेहमानों का आगमन हो सकता है और आपकी व्यस्तता बढ़ सकती है। कार्यक्षेत्र में मेहनत आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन आपको उसके अनुरूप थोड़ा परिणाम कम मिल पाएगा। हालांकि आर्थिक समस्याओं का समाधान आपको प्राप्त हो जाएगा। पुराना कर्ज चुकाने की भी आप कोशिश करेंगे और उसमें कुछ हद तक आपको सफलता भी प्राप्त होगी और कहीं से आपको रुका हुआ पैसा भी अचानक मिल सकता है। और उपाय के रूप में यदि आप भगवान शनिदेव के मंदिर में काले तिल चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि लाल होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि दो होगा। अब हम बात करते हैं धनु राशि की। आप पूरे आत्मविश्वास के साथ काम करेंगे। कार्यक्षेत्र में नई उपलब्धि, मान सम्मान, यश प्रतिष्ठा की प्राप्ति आपको होने वाली है। और यदि आप कोई भी काम मेहनत से करेंगे, दृढ़ निश्चय के साथ यदि आप लगे हुए हैं तो निश्चय ही आपको अच्छी सफलता मिलेगी। घर परिवार में शुभ या मांगलिक कार्यक्रम की योजना बन सकती है। जो काम आप कई दिनों से करने का सोच रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, उसमें आपको आ, सफलता के संकेत या कोई भी ऐसा समाचार मिलने वाला है। और उपाय के रूप में यदि आप माता लक्ष्मी जी को पीला रंग का फूल चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली रंग जो कि पीला होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि तीन होगा। अब हम बात करते हैं मकर राशि की। आज आपको कार्यक्षेत्र में अपने सहकर्मियों का पूरा सपोर्ट प्राप्त होगा, जिसके कारण आपके कोई खास काम पूरे हो जाएंगे। जल्दबाजी में कोई काम न करें और अपने व्यवहार में आपको सावधानी रखना चाहिए तथा खर्च पर आपको नियंत्रण रखने की जरूरत होगी। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आपको परेशान कर सकती है। अपने स्वास्थ्य को ध्यान आपको देना चाहिए तथा व्यापार में भी आपको अनजान व्यक्ति पर ज़्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए, अन्यथा आपको नुकसान दे सकता है। और उपाय के रूप में हनुमान जी के मंदिर में यदि आप एक नारियल चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि हरा होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि चार होगा। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि की। आज आप अपने परिवार के साथ में समय व्यतीत करेंगे तथा आपको कोई ऐसा काम दिया जा सकता है जो आप करने के इच्छुक नहीं हैं, लेकिन फिर भी आपको करना पड़ेगा और खर्च की अधिकता रहेगी। आमदनी के सोर्स थोड़े कमजोर हो सकते हैं, इसलिए खर्च पर आपको नियंत्रण और सावधानी की आवश्यकता होगी। और जो भी बोले सोच समझ करके बोले, जल्दबाजी में कोई भी काम न करे, अन्यथा आपका काम बिगड़ सकता है। कोई व्यक्ति आपको मानसिक रूप से प्रेशर बना सकता है या फिर आपसे जो है दूर जा सकता है और किसी व्यक्ति के साथ वैचारिक संबंध भी आपके जो है बिगड़ सकते हैं, इसलिए संबंधों को अच्छे बनाए रखना आपकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी रहेगी। और उपाय के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में यदि आप दूर्वा चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि पीला होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि पाँच होगा। अब हम बात करते हैं मीन राशि की। आज आपकी मुलाकात कुछ खास व्यक्ति से होने वाली है और यह मुलाकात आगे चलकर के आपको फायदेमंद साबित होगी। व्यापार या करियर के क्षेत्र में जो आज आप लोगों से चर्चा करेंगे, मुलाकात करेंगे, वह आगे चल कर के बहुत अच्छा लाभ देगी। मान सम्मान प्रतिष्ठा के संकेत भी आपको प्राप्त होंगे। घर में शुभ या मांगलिक कार्यक्रम की योजना बन सकती है। नई संपत्ति खरीदने का विचार विमर्श भी आप परिवार के साथ बैठ करके कर सकते हैं।
आर्थिक तंगी थोड़ी बहुत आप महसूस करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं से आपकी व्यवस्था अवश्य ही हो जाएगी। और उपाय के रूप में यदि आप मछलियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि सफेद होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि नौ होगा। तो मित्रों, यह बारह राशि का दैनिक राशिफल और उनको करने वाले उपाय तथा भाग्यशाली अंक हमने आपको बताए हैं। हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जय श्री कृष्ण, सादर धन्यवाद।